हाई आज हमें यूजर डिफेंट फांक्शन में मल्टी स्टेटमेंट टेबल वालूट फांक्शन का ऐसा क्रियेट करना दिखते हैं इसलिए पहले मैं क्रियेट करें हूँ क्रियेट फांक्शन उसका नाम दे रहे हूँ इसको मैं पेरामेटर पास कर रहे हूँ और उसके बाद यह रिटन करता है टेबल का टेबल में उसका डेटा टैप है टेबल ही ए और यहां क्या करना है टेबल के वहां मतलब उसका टेबल का स्ट्रक्चर देना पड़ता है हमको और उसके लिए मैं त्री ट्री कॉलम्स रहे रही हूं उसका और उसका टाइप डेट यह रहा हूं उसका स्ट्रक्चर है उसके बाद एस बिगिन मैं यहां इंसर्ट स्टेट्मेंट कर रहे हूं इंसर्ट इंटू अड़ डेट टेबल और उसके बाद मैं सेलेक्ट करती हूं सेलेक्ट एंप्लॉई आईडी कमा एंप्लॉई नेम कमा एंप्लॉई डेट अफ़र्थ फ्रम एंप्लॉई डेट अफ़र्थ टेबल और उसको मैं यहां रिटन करती हूं और एंड यह रहां फंक्शन का मैं क्रियेट कर रहे हूं इसके लिए पूरा सेलेक्ट किया और एंप्लॉई डिया देखों इसको देखने के लिए हमें वहां डेटाबेस को जाके और प्रोग्राम मुल्टी में जाके टेबल वालुई फंक्शन में देखा तो हमको यहां अब एंप्लॉई को यहां आके के के रेफरेश किया तो यह दो तैबल वालुई अ हमको यहं फंक्शन आ रेया यह रहां में यह ए обсंक्शन को select start from fn underscore function under get employee okay अब देखा अब हमको यह सब डेटा आ गया यह वह मतलब यहां टेबल लेकर अब्राइड यह बीसे टेबल लेकर और टेबल यह यह स्ट्रक्चर में पास होके हमको ऐसा सेलेक्ट हो गए यह रहा हमें a table value my disabled value function function का यह सब देखाया है और उसके बाद हमें क्या देखता है इसमें हमें उसके बाद हमें encryption functions का encryption कैसा करना है वो सब देखते हैं इसी ने मेरे पास अब ही एक देखो हमें यहां एक function है अल्रेडी हमें calculate age का कुछ देखा है हमें इसका वो हमें लेके देखो यह function लेके में एक क्रियेट कर रही हूं calculate age कर रही हूं में यहां और उसके नाम देती हूं और यह क्या with encryption रखा है इसके पारे में हमें देखा है इसके क्रियेट कर रही है उसको अब यह encryption से हिसाब से में create कर रहे हूं create function और calculate कर रहे हूं और अब यह हमें स्केलर फंक्शन में हमें calculate age 2 है वह यह ऐसा हमें function के create क्या है मगर हमें देखो अभी यहां आखे राइट करके यहां राइट लिक करके script function create to और new carry editor window यहां देखा तो हमको error आएगा मतलब यहां data मतलब इसको function का data data text नहीं देख सकते हैं इसका encrypt यहां पतलब यह देखो पहले पहले मेरा function है दूसरा और उसको script function क्रिएट टू देखा यह देखते हमें यह को यह को यह बिना encryption है इसलिए हमको पूरा मतलब इसका डीटेल्स हमें पूरा function का और टेक्स्ट देख सकते हैं यह रहां बिना encryption है और यह रहां encryption तो लिखा तो encryption वीट encryption लिखा तो क्या होता है वो हमें data नहीं देख सकते हैं यह रहां एक यह फंक्शन क्रिएट करता है encryption ते आओ दूसरा है schema binding schema binding क्या होता है यह फंक्शन का क्या-क्या database objects ते वह रेफरेंस वहाती है यह सब हमें देख सकते हैं यहां क्या मेरे पास एक already तो एक एक function तो create किया है मैंने employee department का और यह देखो हमें यह में with schema binding का लेका है यहां क्या कर सकते हैं हमें schema binding में employee department 1 employee इसका हमें देखो यह function का detail सब मिलता है और इसके हम क्या सकत क्या मतलब देखो यहां क्या क्या डिपेंडेंसिस की बांबॉंड डिपेंडेंसी है यह हमें user defined function है यह किसका डिपेंडेंस सब मिलता है मतलब यह क्या employee details function का टेबल इस्तमाल करता है यहां हमें क्या कर देखो टेबल डॉप करने के लिए किया तो cannot drop table by because schema binding में है इसलिए उसका डिपेंडेंसिस को कभी यह डिलीट नहीं करने देता है वही हमें दूसरा दूसरा function लिया तो दूसरा function को हमें डिलीट करने के लिए ट्राइ किया तो दूसरे टेबल में without schema binding और डिलीट कर सकते हैं मतलब इन schema binding हमें उसका डिपेंडेंसिस को टेबल को नहीं डिलीट कर पाएंगे यह रहा यह आज क्या देखा हमें करना है क्रियेट किया है वह टेबल का structure भी वही पर देना और उसका वह टेबल का पास करें और यहां वहां function से टेबल रेट्रिव किया और उसके हमें with encryption को देखा है उसके बाद with schema binding को देखा है इसकी माँ binding में किया तो उसका dependencies को हमको कभी भी delete करने नहीं देता है देखो अभी यहां टेबल को drop करने के लिए try किया तो वह पोलता है वह cannot read because it is referenced by an object यह function में यह object को reference कर रहा है यह आज के लिए यह दन्यवाद नहीं